हेलो गाइज आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल शूपमाई स्टाइल में और आज मैं एक बहुत ही इंपोर्टेंट इंफॉर्मिशन लेकर आया हूँ इंफॉर्मिशन क्या है बेसिकली ये मार्केट में जो कहता है ना कि ब्रहम चलते रहते हैं हम आस्था के नाम पर अपने आपको लुटवाना चालू कर देते हैं अगर हम बात करें भगवान के पतिना नहीं बहुत अच्छी बात है रहने को लगता है कि मैंने भगवान को मानता हूँ अपने भगवान की तस्वीर लगाईए उनके प्रतिय अपने आस्था रखिए अभी हो कह रहा है हिंदुस्तान के अंतर बहुत सारे चैनल्स आप देखेंगे टीवी पर आते रहते हैं कि यह एक यंत्र है इस यंत्र को आप अप अपना लेंगे तो आपकी जीवन है आपका वो सम्रद्ध हो जाएगा खुशाली भरा हो जाएगा जब से मैंने यह यंत्र लिया है तब से मेरी जिंदगी जो है वो खुशाल हो गई है घर में पैसा आने लगा है लड़के की शादी हो गई है बीबी खुश रहने लगी है गर में परिशानिया नहीं आने लगी है यह जितने भी चीजें हैं ये सब बेवकूफी है जितने भी चैनल है जो इस तरीके से चीजों को चला रहे है और आप लोग को दिखाते हैं और श्टाइल क्या होता ते यह पित जीविक यंत्र है यह एक जैविक यंत्र है या फिर यह समृद्धी यंत्र है और होगा कुछ नहीं खोप्चे या तो वो छोटा पीतल का कोई बर्तन होगा या फिर उस पर बनी हुई कोई भग्वान की मूर्ती इस तरीके से होगी बट उस पर क्या है भग्वान की मूर्ती बनाना गलत नहीं है। उसको जो communicate किया जा रहा है कि यर आपकी जीवन में खुषाली ला देगा अबै- गंटा अगर तुम्हारी जिंदगी में ये जैविक यंत्र खुशाली ला देता तो अगर तुम्हें नौकरी करने की जरूरती नहीं पड़ती तुम्हें नौकरी करने की जरूरती नहीं पड़ती तुम्हें तुम्हारा ये जैविक यंत्री तुम्हारा एक अकाउंट खुल करा होता है क्योंकि मैं मानता हूं हर एक इंसान के बास इतना पैसा तो है कि वो जैविक एंतर खरीज सकता है जो ये बता रहा है क्योंकि उसको इससे जीवन खुशाल हो जाएगा तो उसको इतना बोलने से उसको महिने की सहली मिल रही है तो मैं सबसे पहले जैविक यंद्र तेरी जन्दगी आगया है अब आज के बात तो जो टीवी पर आने की जुरूद नहीं है इतना चिलाने की जुरूद नहीं है और तेरी जन्दगी खुशाल हो गए क्योंकि बड़ा नोटंकी होती है TV चैनल के, होती क्या है ये जैवी क्यांतर, ये केबल 10 बचे हैं और 25 मनीपुर से ओडर हो गए है 10 दिली से ओडर हो गए है, 5 जैपुर से ओडर हो गए है, अब हमारे पर संक्या बची नहीं है अब केबल 20 बचे हैं, तो आप जल्दी जल्दी से ओडर करिए, ये देखिए रमेज जी का फोन आगा, इन्होंने ओडर कर दिया अब रमेज जी का एक वीडियो भी दिखाया जाएगा, बिल्कुल फुल लिबटेस अनाटा वाला उस पर रमेज जी आएंगे, और रमेज जी गोलेंगे, हाँ, जब से मैंने ये यंतर लिया है, तब से मेरी जिन्दीगी में खुशाली आई है पहले मैं नौकरी मेरी करोना में चली गई थी, उसके अब मुझे दो साल तक नौकरी नहीं मिली, मैं चोटी मोटी मज़ूरी करके अपना घर चलाता था और जब से मैंने ये यंतर लिया, तब से मुझे कमपणी का मैनेजर बना दिया गया है, मतलब ऐसा वीडियो दिखा जाए गया है, अब पूरी कमपणी उन्हीं पे टिकी है, अगर उन्होंने रिजाइन दे दिया तो कमपणी डूप जाएगी, उतना बड़ा आप होचे का वैसी खुशहाली के टेंडर लग जाएंगे आपके, आज कल के पड़े लिखी समाज के अंदर भी इतने बड़े, मैं क्या कहूंगा कि बेवकूफी हो रही है, यहाँ पर मैं देशी वर्ड यूज़ करना नहीं चाहता है, इन यंतरों के लिए, बट इतना बड़ हो रहा है, इस पर किसी के नदर नहीं है, ना कोई सरकार की, ना कोई पुलिस वाले की, ना किसी की के नदर नहीं है, कि यह जो लफड़े चल रहे है, जो पागलपंती चल लही है, टीवी चैनल पर, तभी क्यों दिखाई जा रही है, क्या सही में आज का समाच, यंत्र पर इस टिकी हुई है, अब इन यंत्र से अगर चीजे सुलग जाती, तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के रिलेशन के बीचे की यंत्र रख दिया जाता है, और सब रिलेशन समझ सुलग जाते है, यह उक्रेन और रश्या का युद्ध चल ला है, उनके भी पत्ती भाई-भाई मिलके गले लगा लेते हैं आपस में, और अगर यह यंत्र सही में आपके जीमन में खुशाली दा देता तो आप मेरा वीडियो को देख रहे होते हैं, उस यंत्र को आपके घर में होता और मस्त खुशाली होती, तो इन सब लपड़ों बेदुलों फसी यह पूरी तरीके से बेवकूफी है, किसी यंत्र से कुछ नहीं होता है, लाइट में जो कुछ होता होँ मेहनत करने से होता है, आपके जीमन में खुशाली तभी आएगी जब आप मेहनत करोगे, इसलिए इस तरीके के टीवी चनल्स पे दिखाए जाने वाले एड्स के पूरी खुशाली जो है, वो कच्छे से गीली होती ही नीचे जमीन पे गिरेगी, आज की वीडियो बस इतना ही, बिलते है फिर अपने अगले वीडियो में तब तक लिटाटा, बाई बाई नमस्कार,